अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं shaheda परवीन हाज़िर हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बिल्कुल मार्केट के जैसी katori chaat। तो फ्रेंड्स, आप को अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, आप इसे इफ्तार के वक्त ट्राई कर सकते हैं और इसका मज़ा ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। katori chaat बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ये एक कप भर के maida लिया है। ये वज़न में 250 ग्राम maida है। और इसके बाद मैंने यहाँ पर ये एक ये वन फोर्थ कप मैंने यहाँ पर डालडा घी लिया है। तो आप चाहें तो देसी घी या डालडा घी या rifaind कुछ भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने इसमें वन फोर्थ कप डालडा घी ऐड किया है और साथ ही में मैंने यहाँ पर आधा चम्मच ajwain ऐड की है। बस बहुत ज़्यादा चीज़ें हमें इसमें नहीं ऐड करनी है। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर नमक ऐड किया है, टेस्ट के हिसाब से, आप अपने हिसाब से नमक ऐड कर लीजिएगा। तो हमें इसे बहुत ज़्यादा स्मूथ सा डो नहीं बनाना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर ये चम्मच मैंने ले लिया और इसे घी और मैदे को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमें यहाँ पर स्मूथ सा डो नहीं बनाना है, बस एक रफली सा इसको, इस डो को तैयार करना है, टाइट सा इसे गूंद, टाइट गूंदना है। तो अभी मैंने इसे चम्मच से इस तरह से मैश कर लिया है। ये देखिए, ये सभी घी और मैदे को मैंने इस चम्मच से रफली इस तरह से मैश कर लिया है। और जिस कप में मैंने maida लिया था यहाँ पर उसी कप में मैंने आधा कप पानी लिया है। तो पानी को हम एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा सा करके हम मैदे का, मैदे को गूंदेंगे। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी डाल के मैदे को गूंदा है। तो फ्रेंड्स, मैंने बहुत ही कम पानी ऐड करके मैदे का ये टाइट सा डो तैयार कर लिया है। बस मैंने मैं इसको बाइंड किया है, रफली इसे गूंदा है, इसे एक बहुत ज़्यादा स्मूथ सा नहीं और ना ही इसे रेस्ट के लिए रखा है। तो बस मैदे को गूंदने, जैसे ही हम गूंदेंगे तुरंत ही हम ये लोई तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर ये छः लोई इसकी बना ली और ये देखिए इतना पानी इसमें बच भी गया है, तीन से चार चम्मच पानी बच गया है और बहुत ही कम पानी का मैंने यूज़ किया है। तो आप भी इस बात का ध्यान रखिएगा कि डो को बहुत ही टाइट और रफली सा बनाइएगा, स्मूथ और नहीं बनाइएगा। तो लोई को मैंने लेके यहाँ पर इस तरह से इसे बेल लिया है। और यहाँ पर लोई हमारी देखिए, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से बेल चुकी है। तो मैंने इसे इस तरह से हाथ पे ले लिया है और यहाँ पर मैंने एक, ये देखिए, एक छोटी कटोरी ले ली है और इस कटोरी को मैंने इस लोई पे रखा है।
तो पूड़ी पे कटोरी को रखने के बाद हम इस कटोरी में इस पूड़ी को अच्छे से देखिए इस तरह से रैप कर देंगे। तो यहाँ पर देख, आप देख सकते हैं मैंने कटोरी में पूरी पूरी को इसमें रैप कर दिया है और जो ऊपर के किनारे बाहर निकले थे तो उसे मैंने इस तरह से हाथ से ही काट दिया। और फ्रेंड्स, इस कटोरी की हेल्प से हमने चाट के लिए सभी चाट की टोकरियाँ तैयार कर ली हैं। और ये देखिए चारों कटोरियों में मैंने चाट की टोकरी तैयार कर ली है। सभी को हम इस, हमें इसी तरह से बनाना है। जैसे कि अभी ये मैंने आपको दिखाया था और कढ़ाई में मैंने तेल रख दिया था गर्म होने के लिए, मैंने rifaind ऐड किया है। तो आप कोई भी कुकिंग ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए तेल पहले से ही अच्छे से हीट हो गया था तो मैंने फ्लेम को बिल्कुल लो कर दिया है और उसमें कढ़ाई में दो कटोरियाँ मैंने इसमें डाली हैं। कटोरी समेत ही मैंने कढ़ाई में ऐड कर दिया है तो दो ही हमारी कढ़ाई में आ सकती थी तो मैंने उतनी ही इसमें डाल दी। और फ्रेंड्स, ये इस तरह से डाल के इसमें कटोरियों में हम ये गरम तेल इस तरह से चम्मच से भरते रहेंगे कि ये अंदर तक के बहुत ही अच्छी तरह से कुक हो जाए। तो एक साइड से ये थोड़ी सी हो गई थी तो मैंने पलट दिया है और इसी तरह से मैंने ये दूसरी कटोरी भी मैंने पलट दी है। और इस बात का ध्यान रखिएगा कि फ्लेम को बिल्कुल लो पे ही रखिएगा, वरना ये कच्ची सिकेंगी। तो इस तरह से हम इस पर ऊपर से भी तेल ऐसे ही डालते रहेंगे। तो यहाँ पर देखिए कटोरी बाहर आ गई है कढ़ाई में ही, तो ये मैंने कटोरी को बाहर निकाल लिया है और ये दोनों कटोरियाँ इस टोकरी से बाहर आ गई हैं। और ये देखिए हमारी टोकरी बन गई है और ये इसका ये काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी सी हो गई है, सीख गई है। तो मैंने ये ऊपर से इस पर गरम तेल मैंने लगातार डाला है, तो आप भी ऐसे ही इसे कुक कीजिएगा और दोनों साइड से तेल इसमें डालते रहिएगा गरम और फ्लेम को बिल्कुल लो पे ही रखिएगा। तो यहाँ पर मैं ये हमारी दोनों टोकरियाँ तैयार है और मैंने इसे बाहर निकाल लिया है फ्रेंड्स। तो ये इसी सेम पहले वाले प्रोसेस की तरह ही हम ये दोनों जो दो और मैंने बनाई थी उसे भी हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे। और वैसे ही मैंने देखिए पहले की ही तरह इसे सेका है और नीचे से पलट दिया है फ्रेंड्स। तो ये दोनों कटोरियाँ भी हमारी तैयार, दोनों टोकरियाँ भी हमारी तैयार हो चुकी हैं। तो फाइनली यहाँ पर हमारी चारों टोकरियाँ तैयार हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर मैं दो टोकरियों में चाट बना रही हूँ। तो यहाँ मैंने मटर को, मेरे पास मटर है और आप चाहें तो उबले हुए आलू उबले हुए आलू बड़े या चने या आप अपनी कोई भी मनपसंद स्टफिंग इसमें इस टोकरी में भर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मेरे पास मैंने मटर को बॉयल करके रखा था और इसमें मैंने मटर भरी है और ऊपर से मैंने इसमें चाट मसाला डाला है।
और चाट मसाला ऐड करने के बाद मैंने यहाँ पर meetha Dahi इस पर ऐड किया है। तो फ्रेंड्स, आप दही को मिक्सर में ना फेंटिएगा वरना वो पतला हो जाएगा, तो थोड़ा गाढ़ा दही आप इस पर ऐड कीजिएगा। और इसके बाद मैंने यहाँ पर red chilli sauce इसमें डाला है। तो आप चाहें तो red chilli sauce घर का बना या मार्केट का कोई सा भी आप इस पर ऐड कर सकते हैं। और इसके इसी के साथ मैंने यहाँ पर रेड चटनी भी, meethi chatni भी इसमें डाली है। इसका चटनी का वीडियो मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ। और फ्रेंड्स, garnishing में मैंने यहाँ पर प्याज, हरा धनिया और हरी मिर्च इस पर डाला है और sev मैंने इस पर डाली है। तो आप अपनी मनपसंद किसी भी चीज़ से आप इस टोकरी को गार्निश कर सकते हैं। और anaar k Dane भी मैंने इसमें डाले हैं और आप इसे भी स्किप कर सकते हैं, आप किसी भी और चीज़ से भी इसे गार्निश कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी टोकरी चाट आप देख सकते हैं कितनी, कितनी इसका लुक कितना अच्छा आया है और ये बहुत ही अच्छी लग रही। ऊपर से मैंने फिर से दोबारा से इसमें meetha Dahi ऐड किया है और फिर से मैंने इस पर red chilli sauce डाला है। और फाइनली फ्रेंड्स, यहाँ पर बिल्कुल लास्ट में मैंने एक बार और इस पर दोबारा से chaat masala powder ऐड किया है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये बिल्कुल मार्केट के जैसी चाट घर में ही हमने बनाई है और अब मार्केट जाने की आपको भी ज़रूरत नहीं है। आप घर में ही टोकरी चाट कुछ टिप्स और ट्रिक के साथ बना सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और इंशाल्लाह एक और नई रेसिपी में फिर से जल्द ही मिलूँगी। तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।